पुलीस वाले वो ठोकने का अन्जाम पता है क्या है? 21 साल जेल और ठोकाई अलग से और इस पुलीस वाले ने अगर ठोका प्रमोशिन अलग से और बहादूरी का मेडल भी कौन है? कौन है तू? चाप पहुँच गया है वही रह वर्नाद क्या है सल्मान टॉकीज? क्या है सल्मान का नया दाव? फिल्म अन्तिम कहा रिलीज होने से चूक गई? हलो और वल्कम टू बॉलिवराद स्टूडियोज मैं हूँ आपकी होस्ट और दोस्ट शूती बॉलिवूद सूपरस्टार सल्मान खान जल्द ही अपनी अगले फिल्म अंतिम दफानिल चूत में नजर आने वाले हैं फिल्म में उनके जी जायो शर्मा भी ली जोल में नजर आएंगे सल्मान एक एक्टर के अलावा एक सफ़क प्रडूसर भी है अब जल्दी सल्मान एक और फिल्ड में कदम रखने की योजना बना रहे हैं सल्मान का प्लान है कि वो देश भर में अपनी एक थीटर चेन खोले इस सिनिमा घरों की चेन का नाम सल्मान टॉकीज होगा सल्मान का थीटर चेन खोलने का प्लान कई सालों पुराना है कि जल्द ही इस पर अमल किया जाएगा लेकिन इस प्लान में देरी एक वज़ा सामने आई थी जो है कुरोना जी हां कुरोना के टाइम सभी सिनेमा हॉल को बंद कर दिया गया था अब कोई भी अपने घाटे के लिए तो थीटर में पैसा इंवेस्ट करेंगा नहीं तब क्या स आपकी भी नहीं सुनते यह कुरोना क्या चीज है लेकिन हाँ सब कुछ कुरोना वाइरस के चलते रोक दिया गया था अब धीरे धीरे वह वापस ट्राक पर आ रहे हैं और निश्चत तोर पर एक दिन थीटर्स खोले जाएगे हाला कि बड़े और मेट्रो शेहरों के जो ल कि सल्मान टॉकी शुरू में केवल महराश्च में खोले जाएंगी इसकी बाद इनका विस्तार भारत के अन्य राजों में किया जाएगा अगर यह काम कुरोना से पहले हो जाता तो शायद आज हर गाओ कसबा जिला सल्मान टॉकी इस पर फिल्म अंतिन देख पाता पर कोई कि ना सल्मान उस पर अपनी बाद में ही लगवा देंगे क्योंकि अपने फैंस को नराज करना तो इन्हेंने सिखा ही नहीं है तो यहां भी सल्मान हरीशा की तरह दस में से दस नंबर ले गए कभी फिल्मों में कुछ अलग डायलॉग जैसे सरदार की हटी तो सब की अब सल्मान एंटेटेणमेंट पहुचाने वाले हैं, इनिटेटेणमेंट से यादा आया ऐसी ही एक एनिटरेणमेंट की डोज लेकर सल्मान लिखन एक फिल्मों में डेब्यू कर रही है जो 26 नवेमर को रुलीज होने जा रही है फिल्मानते में एक राज है जो इसका क्या आप भी जाना चाहते हैं क्या वो राज है तो जुड़े रही हमारे चानल के साथ और हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक आप खुश रही सेफ रही है और जाते जाते कीचे इस वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ और हमारे चानल को सब्सक्राइब करने हैं